Infertility या बांजपन या निसंतानता अक्सर females की यानि महिलाओं की problem मानी जाती है पर क्या आपको पता है ये आधे cases में यानि कि 50% cases में कारण पुरुषों में होता है यानि कि पुरुष निसंतानता या बांजपन और male infertility भी कहते हैं नमस्कार मेरा नाम है डॉक्टर शिप्राकूर और मैं मनिपाल हॉस्पिटल खराडी पुने में as consultant gynecologist काम कर रही हूँ और आज हम बात करेंगे male infertility या फुरुष निसंतानता या बांजपन के बारे में बांजपन या infertility अगर एक कपल या दमपती एक साल कोशिश करने के बाद भी प्रेगनेंसी नहीं अचीव कर पाते या और उन्होंने कोई भी contraception या प्रेगनेंसी रोपने का कोई भी तरीका इस्तमाल न किया हो तो उसको infertility कहते हैं infertility male, female दोनों के कारोनों से हो सकती है अगर हम आकड़े देखें तो 30% cases में ये female की वज़़ा से होती है 30% male की वज़ा से होती है 10% cases में हम कोई भी cause नहीं दून पाते हैं और इसको unexplained infertility कहा जाता है और 30% cases में ये एक दोनों male और female दोनों में कोई न कोई कारण मिलता है पुरुष में बांचपन का कारण या male infertility के बहुत सारे कारण हो सकते हैं लेकिन इसमें सबसे important जो कारण होता है वो sperm count यानि शुक्राणू की कमी होता है शुक्राणू में के कमी WHO यानि की World Health Organization के मताबिक 15 million per ml से अगर शुक्राणू कम है तो वो low sperm count यानि शुक्राणू की कमी माना जाता है और साथी में अगर शुक्राणू की गती में कमी है या शुक्राणू की बनावट में खराबी है शुक्राणू का एक आकार होता है जिसमें की head, neck और tail piece होता है इनमें कहीं बेभी खराबी होने की वज़ा से pregnancy नहीं होती है साथी में अगर कोई genetic problem है उसकी वज़ा से भी pregnancy नहीं हो सकती है या hormonal imbalance है जैसे की males में estrogen की मातरा अधिक होना या फिर female hormone जैसे की testosterone की कमी होना साथी में अगर कभी testis पे या जो male organ है उस पे कभी चोट लगी हो या mumps हुआ हो तो इन पुर्षों को भी pregnancy होने में दिक्कत आ सकती है अगर बहुत मुटापा हो या कोई ऐसी दमाईयां ले रहे हो जैसे cancer की therapy हुई हो उनके भी pregnancy होने में दिक्कत आ सकती है कुछ पुरुष जो बहुत heat के पास काम करते हैं जैसे भट्टियों के पास काम करते हैं उनको भी उनके भी शुक्राडू कम हो सकते हैं और उनको भी pregnancy होने में दिक्कत आ सकती है पुर्षों में कुछ लक्षन हैं जिर पे नजर रखनी चाहिए और आपको तुरंत अपने गानेकॉलिजिस से मिलना चाहिए अगर कभी बचपन में मेल औरगन या टेस्टिस पे चोट लगी हो या मम्स हुआ हो या उनका स्तन बल रहा हो या फेस पे और मतलब डाड़ी कम हो रही है या शरीर के बाल कम हो रहे हैं पहले कभी कैंसर का ट्रीटमेंट हुआ हो या फेर एरेक्शन में उनको प्राब्लम आती हो इन लोगों को अपने डॉक्टर से तुरंत मिला चाहिए या पुरश बाज़बन का उपचार करने के बहुत सारे तरीके होते हैं जिनमें से कि आप दवाईयां दे सकते हैं या सर्जरी कर सकते हैं या आईविएफ कर सकते हैं तो दवाइयां अगर शुक्राणू की गती बहुत कम होती है तो हम एंटी ऑक्सिडन्स या और भी दवाइयां दे सकते हैं अगर मेल ओर्गन में वैरिकोसील यानी कि वहाँ की नसे तनी हुई है या बहुत प्रामिनन्ट है तो उनकी सरजरी भी की जा सकती है कितना शुक्राडू कम है उस पे हमारा आगे का उपचार डिपेंड करता है तो सबसे पहले अगर mild कमी है शुक्राडू की यानि कि 10 से 15 मिलियन के बीच में शुक्राडू है तो हम उनको IUI कर सकते हैं IUI यानि कि intrauterine insemination इसमें पुरुष के शुक्राडू लेके और महिला के यूट्रिस में डाला जाता है और इससे pregnancy होने के chances बढ़ जाते हैं कुछ अगर शुक्राडू 10 मिलियन से भी कम है तो in vitro fertilization यानि कि IVF की सहायता लेनी पड़ती है और अगर शुक्राडू बहुत ही जादा कम हैं तो एक special type का IVF जिसको की इकसी कहा जाता है intracytoplasmic sperm injection इसमें एक ही शुक्राडू लेके वो अंडे में inject किया जाता है और उसके बाद जो pregnancy होती है वो मदर के अंदर यूट्रिस में वापस डाली जाती है तो ये सब कुछ तरीके हैं कि हम जिससे उपचार कर सकते हैं और एक सबसे अच्छी बात ये है कि अगर एक भी sperm मिलता है तो उससे भी pregnancy हो सकती है